नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education में आपका स्वागत है। मेरा नाम है Vineeth Sagar. Daily news plus science and tech analysis 25 February 2023। आज के इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स कौन कौन सा है चेक करते हैं दोस्तों। वैसे आज संडे है, न्यूज़ काफ़ी कम है दोस्तों। इंटरनेशनल रिलेशंस के पर्सपेक्टिव में दो तीन आर्टिकल्स है। फिर ओडिशा में स्ट्रॉबेरी फार्मिंग से रिलेटेड एक आर्टिकल है। अयोध्या में जो मॉस्क बनने वाला था उसका काम अभी तक शुरू नहीं किया है, उस बारे में एक न्यूज़ है। फिर साइंस एंड टेक से रिलेटेड भी दो इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, ये सब हम डिस्कस करेंगे। तो आगे जाने से पहले लेक्चर पर लाइक का बटन, चैनल को अब तक शेयर एंड सब्सक्राइब नहीं किया हो तो कर लीजिएगा। हमें सपोर्ट करने के लिए आप सुपर thanks का ऑप्शन यूज़ कर सकते हैं और मैक्सिमम फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिएगा अगर आपको लग रहा है वीडियो काम का है, इन्फॉर्मेटिव है। शुरुआत करते हैं दोस्तों सबसे पहला news, US hopes India will use its ties with Russia to end war. GS paper two international relations में न्यूज़ आपको काम आएगा। देखिए फरवरी 24 2023 को रशिया's इन्वेशन ऑफ यूक्रेन का एक साल कंप्लीट हुआ है। वैसे देखा जाएगा तो ये इन्वेशन वाला शब्द हमें यूज़ नहीं करना चाहिए, क्योंकि हमारे जो सीनियर ऑफिशियल्स है, मिनिस्टर्स है, टॉप डिप्लोमेट्स है, इंटरनेशनल फोरम में कभी भी रशिया's इन्वेशन ऑफ यूक्रेन करके नहीं बोला है। हम इसे रशिया यूक्रेन क्राइसिस बोलते हैं दोस्तों, क्योंकि इन्वेशन बोलने का मतलब ये हो गया हम रशिया के अगेंस्ट हैं। आपको पता है दोस्तों, जितने बार यूनाइटेड नेशंस में रशिया यूक्रेन वार के चलते जितने भी इंपॉर्टेंट रेजोल्यूशंस वगैरह हुआ है, इंडिया उसमें एक न्यूट्रल पोजीशन लिया है। इंडिया हमेशा वोटिंग में, वोटिंग में से अब्सटेन हुआ है, कभी भी रशिया के खिलाफ में हमने कुछ बोला नहीं, क्योंकि रशिया और इंडिया के बीच में जो रिलेशन है दोस्तों काफ़ी पुराना है। कोल्ड वार के टाइम से सोवियत यूनियन और इंडिया के बीच में अच्छे रिलेशन थे, है कि नहीं। अभी भी देखा जाएगा तो रशिया इंडिया का मेजर डिफेंस पार्टनर है, ठीक है। तो इंडिया और रशिया के बीच में कोई इश्यू नहीं है, इसलिए फालतू में इस क्राइसिस में हम रशिया के खिलाफ कुछ बोल के हमारे रिलेशंस को खराब नहीं करना चाहता है। और इस बात को वेस्टर्न कंट्रीज पसंद नहीं करता है। उनका कहना यह है इंडिया न्यूट्रल पोजीशन लेने से या फिर इंडिया ये जो इन्वेशन वाला शब्द यूज नहीं करने से वार को सपोर्ट कर रहा है, मतलब रशिया जो यूक्रेन में कर रहा है उसमें इंडिया का सपोर्ट है। देखिए सच बात तो यह है दोस्तों, इंडिया कभी भी वार को सपोर्ट नहीं करते, हम हमेशा पीस एफर्ट्स को सपोर्ट किया है। अगर आप हिस्ट्री भी चेक करोगे ना, कोल्ड वार के टाइम पर जब यूएसए यूएसएसआर आपस में लड़ रहे थे, इसी के चलते काफ़ी सारे कंट्रीज आपस में लड़ रहे थे, तब भी इंडिया एक न्यूट्रल पोजीशन लिया था। India was one of the founding members of non aligned movement, ये बात भी आपको मालूम है दोस्तों। तो अब अगर वेस्टर्न कंट्रीज इंडिया को बोलेंगे कि इंडिया वार को सपोर्ट करता है तो it is purely illogical. अब रशिया यूक्रेन क्राइसिस में इंडिया न्यूट्रल पोजीशन लेने का अलग अलग रीजन है दोस्तों। एक रीजन मैंने आपको बता दिया कि इंडिया रशिया के साथ रिलेशंस खराब नहीं करना चाहता, क्योंकि रशिया ऐसा एक कंट्री है दोस्तों जो इंडिया को अनकंडीशनली सपोर्ट किया है। कुछ टाइम ऐसा था जब पूरे वेस्टर्न कंट्रीज इंडिया को ध्यान भी नहीं देता था, उस टाइम पर सोवियत यूनियन हो या रशिया हो, इंडिया को सपोर्ट किया है, तो वो इंडिया का भी भूल नहीं सकता। ऊपर से इंडिया को पूरा बैकग्राउंड मालूम है दोस्तों, ये Russia, Russia's invasion of Ukraine होने का बेसिक रीजंस क्या है, इसमें वेस्टर्न कंट्रीज का कुछ पर्सनल इंटरेस्ट है, वो नाटो को एक्सपैंड करना चाहता है, रशिया को चैलेंज करना चाहता है, तो यह सब की वजह से एक्चुअली ये वार ट्रिगर हुआ है। ये बात भी इंडिया को मालूम है। इंडिया को ये बात क्लियरली मालूम है कि कोई भी कंट्री, अभी ये जो पीस की बात कर रहे हैं ना, वो कोई दूध का धुला हुआ नहीं है। जो भी है, अब न्यूज़ क्या आया है दोस्तों, देखिए जैसे रशिया इन्वेशन ऑफ यूक्रेन का एक साल कंप्लीट हुआ, आजकल क्या देखने को मिल रहा है, इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म में जितने भी मीटिंग्स हो रहा है ना, इंटरनेशनल मीटिंग्स जो हो रहा है उसमें Russia Ukraine war main agenda है। सब रशिया को आइसोलेट करने के बारे में बात करते हैं। तो रिसेंटली एक सीनियर यूएस डिप्लोमेट ने बोला है that United States hopes that India will use its relationship with Russia to end the conflict in Ukraine. तो यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका का होप यह है इंडिया अपना रिलेशनशिप को यूज करेंगे रशिया यूक्रेन क्राइसिस को खत्म करने के लिए। ऐसी बात नहीं है दोस्तों इंडिया ने कोशिश नहीं किया है, पर इंडिया का भी इंटरवेंशन का एक लिमिट होता है, क्योंकि ये कोई छोटा मोटा इश्यू नहीं है, है कि नहीं। अ, हमारे प्राइम मिनिस्टर ने डिप्लोमेटिक लेवल्स में ट्राई किया था कि रशिया को समझाने का, पर रशिया कहाँ समझेंगे, वो अलग बात है दोस्तों, क्योंकि ये सब बड़े-बड़े इश्यूज होते हैं। वैसे देखा जाएगा तो recently US secretary of state Antony Blinken ने भी ये बोला था कि इंडिया और रशिया के बीच में जो रिलेशंस है वो काफ़ी लॉन्ग है, कॉम्प्लिकेटेड हिस्ट्री है, कोल्ड वार के टाइम से इंडिया और रशिया के बीच में डीप एंड सस्टेन्ड रिलेशनशिप है, काफ़ी डिकेड से रिलेशनशिप अच्छी तरह मेंटेन भी हो रहा है। तो अगर रशिया को कोई समझा पाएगा ये कॉन्फ्लिक्ट बंद करने के लिए, वो इंडिया है। वैसे एंटनी ब्लिंकन न्यू दिल्ली आने वाला है मार्च फर्स्ट को G twenty foreign ministers meeting attend करने के लिए। न्यू दिल्ली आने से पहले वो विजिट करेंगे Kazakhstan and Uzbekistan for a meeting of the C five plus one. C five plus one मतलब क्या होता है दोस्तों? सी फाइव माने जो पांच सेंट्रल एशियन कंट्रीज है, कौन कौन सा? कजाकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, उज्बेकिस्तान, तजाकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, ठीक है। ये मीटिंग होने वाला है आस्ताना में। सी फाइव प्लस वन मतलब five Central Asian countries plus USA. देखिए क्या है ना, आजकल ये देखने को मिल रहा है दोस्तों, कई सारे कंट्रीज सेंट्रल एशियन कंट्रीज में ज़्यादा इंटरेस्टेड है, क्योंकि सेंट्रल एशियन कंट्रीज के पास क्या है, नेचुरल रिसोर्सेज बहुत है। आपने देखा होगा चाइना भी काफ़ी इंटरेस्टेड है दोस्तों सेंट्रल एशियन कंट्रीज में, इवन इंडिया भी इंटरेस्टेड है, इंडिया का भी काफ़ी सारे इन्वेस्टमेंट्स है सेंट्रल एशियन कंट्रीज में। जो भी है, एंटनी ब्लिंकन इंडिया आने से पहले आस्ताना जाएंगे C five plus one meeting attend करने के लिए। वैसे आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए आस्ताना जो है कौन सा सेंट्रल एशियन कंट्री का कैपिटल है, ठीक है। Now India was among 32 countries that cast an abstention vote at the United Nations on a resolution criticizing Russia's invasion of Ukraine and calling it calling for a just and lasting peace. देखिए रिसेंटली यूनाइटेड नेशंस में एक रेजोल्यूशन अडॉप्ट हुआ था रशिया's इन्वेशन ऑफ इन्वेशन को क्रिटिसाइज करते हुए। इंडिया एज एक्सपेक्टेड इस वोटिंग से अब्सटेन हुआ था। केवल इंडिया नहीं, इंडिया के साथ 32 और कंट्रीज थे जिन्होंने वोटिंग से अब्सटेन किया था, ठीक। वैसे मैं आपसे और एक सवाल पूछता हूं दोस्तों, सेंट्रल एशियन कंट्रीज के बारे में बात हुई तो याद आया, एक इंटरनेशनल नॉर्थ साउथ कॉरिडोर है जिसे I N S C बोलते हैं।
एज पर द प्रपोजल ये कहाँ से कहाँ तक है, कितने कंट्रीज में से पास हो रहा है और फाइनल डेस्टिनेशन कहाँ पे है, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता दीजिए। हमने काफ़ी बार डिस्कस किया है वैसे आईएनएससी के बारे में। और क्या बताया जा रहा है दोस्तों, देखिए जब एंटनी ब्लिंकन इंडिया में आएंगे तो वो सबसे पहले जयशंकर साहब से मिलेंगे, क्योंकि जयशंकर साहब जो है एंटनी ब्लिंकन का काउंटर पार्ट है। और कौन-कौन से मैटर्स के ऊपर डिस्कशन होगा, number one India US bilateral relationship के बारे में बात होगी, ओबियस सी बात है दोस्तों, ये तो होना ही है। फिर देखिए क्वाड के बारे में भी कुछ मैटर्स डिस्कस करेंगे। क्वाड क्या है, चार कंट्रीज इसमें, India, US, Australia and Japan. And the recently launched India US initiative on critical and emerging technologies ICAT। देखिए रिसेंटली इंडिया और यूएस के बीच में एक एग्रीमेंट साइन हुआ था on critical and emerging technologies, तो इसके बारे में भी डिस्कशंस होगा, ये बताया जा रहा है दोस्तों। Quad foreign ministers are set to convene on March 3 along the margins of G20। देखिए जब G20 foreign minister, ministers meeting होगा ना, उसी टाइम पर क्वाड के जो फॉरेन मिनिस्टर्स है उनका भी एक मीटिंग होगा मार्च थर्ड को। This ministers will also have a public discussion at the Raisina dialogue following the meeting. इसके बाद रायसीना डायलॉग भी होने वाला है। क्या होता है दोस्तों रायसीना डायलॉग? देखिए रायसीना डायलॉग एक मल्टीलैटरल कॉन्फ्रेंस है जो एनुअली होता है न्यू दिल्ली इंडिया में, ठीक है। 2016 में ये शुरू हुआ था। And the conference has emerged as India's flagship conference on geopolitics and geo economics. तो बेसिकली इस कॉन्फ्रेंस में जियोपॉलिटिक्स के ऊपर, जियो इकोनॉमिक्स के ऊपर काफ़ी सारे डिस्कशंस होगा। ये कॉन्फ्रेंस को होस्ट करता है ऑब्जर्वर रिसर्च फाउंडेशन, एक इंडिपेंडेंट थिंक टैंक है, in collaboration with the ministry of external affairs of India, ठीक है। नो तो ये जी ट्वेंटी फॉरेन मिनिस्टर जब होगा ना, वैसे सब आएंगे इसमें, क्योंकि ये जो इंडिया, यूएस, जापान, ऑस्ट्रेलिया, ये सारे जी ट्वेंटी कंट्रीज भी है, तो साथ साथ में रायसीना डायलॉग भी कंडक्ट करवाएंगे, ये बताया जा रहा है। वैसे ये रायसीना डायलॉग नाम कहाँ से आया? क्योंकि ये होता है रायसीना हिल में। रायसीना हिल न्यू दिल्ली में एक एलिवेशन है जहां पे राष्ट्रपति भवन लोकेटेड है, ठीक है। वैसे it is designed on the lines of Singapore Shangri La dialogue. देखिए सिंगापुर में एक शंग्रीला डायलॉग होता है, वो भी इसी तरह एक कॉन्फ्रेंस है जियोपॉलिटिक्स एंड जियो इकोनॉमिक्स के ऊपर, तो उसी लाइंस पर हमने रायसीना डायलॉग भी शुरू किया। तो ये सारी बातें बताया जा रहा है। देखिए दोस्तों इस तरह के आर्टिकल्स में से इंटरनेशनल रिलेशंस के पर्सपेक्टिव में आपको काफ़ी कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मिल जाएगा जो आप आपके मेंस के आंसर राइटिंग में यूज़ कर सकते हैं। क्योंकि देखिए जब सीनियर डिप्लोमेट्स कुछ कहते हैं वो अपने हिसाब से कुछ कहते नहीं, वो जो कह रहा है वो कंट्री का स्टैंड है। जैसे कि एंटनी ब्लिंकन ने कुछ कहा, वो एंटनी ब्लिंकन अपने हिसाब से कुछ नहीं बोला, वो यूएस का स्टैंड है इंटरनेशनल रिलेशंस के पर्सपेक्टिव में। फॉरेन मिनिस्टर हमारा कुछ बोलते हैं इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म में, वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का स्टैंड है, है कि नहीं। तो ये सारे आपको नोट करना है, जिसका ऑप्शनल पीएसआईआर है उनको तो स्पेशली नोट करना है, ठीक है। आपको स्मार्टली ये सारे स्टेटमेंट्स को यूज करना है मेंस के आंसर राइटिंग में, ठीक है।
अगला है willing to join any peace process to solve Ukraine war, PM Modi. GS paper two again international relations में न्यूज़ आपको काम आएगा। देखिए अभी भी मैंने आपको बताया, आजकल जितने भी इंटरनेशनल मीटिंग्स होते हैं, वर्ल्ड लीडर्स आपस में बात करते हैं, तो रशिया यूक्रेन वार के बारे में तो बात होती है दोस्तों। तो अभी German chancellor Olaf Scholz India visit किया है, वो अपने counterpart prime minister Narendra Modi ji से मिला है और नरेंद्र मोदी जी ओलाफ शोल्ट्स को अर्ज किया है, एक तो यूएन सिक्योरिटी काउंसिल का रिफॉर्म के बारे में, second end to cross border terrorism. इसके अलावा उन्होंने बोला है कि इंडिया कोई भी पीस प्रोसेस को ज्वाइन करने के लिए तैयार है यूक्रेन वार को सॉल्व करने के लिए। वैसे दोस्तों मोदी जी ने ओलाफ शोल्ट्स को यूएन सिक्योरिटी काउंसिल रिफॉर्म्स के बारे में क्यों बात किया? क्योंकि देखिए काफ़ी सालों से चार कंट्रीज का डिमांड है कि यूएन सिक्योरिटी काउंसिल में रिफॉर्म्स होना चाहिए करके। कौन कौन से चार कंट्रीज है? India, Germany, Japan and Brazil. उनका डिमांड ये है कि यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में जो परमानेंट मेंबर्स का नंबर है उसे इंक्रीज करना चाहिए पाँच से नौ तक। अभी के हिसाब से US, UK, France, Russia and China permanent members है, उनके पास अनलिमिटेड पावर्स भी है, बेसिकली जो वीटो पावर उनके पास है। तो ऐसा नहीं, परमानेंट मेंबर्स का नंबर इंक्रीज करना चाहिए करके इन चार कंट्रीज का डिमांड है और इन चार कंट्रीज को जी फोर कंट्रीज भी बोलते हैं, ये आपको पता होगा। पर अभी तक रिफॉर्म्स नहीं हुआ है दोस्तों, क्योंकि ये जी फोर कंट्रीज को काफ़ी सारे कंट्रीज अपोज करते हैं, जिन्हें कॉफ़ी क्लब या फिर यूनाइटिंग फॉर कंसेंसस ये सब आप बोल सकते हैं, ठीक है। ये सबके बारे में डिटेल में हमने डिस्कस किया है एनसीईआरटी पॉलिटी की किताब में। वैसे एनसीईआरटी पॉलिटी क्लास सिक्स से लेके क्लास ट्वेल्व तक कंप्लीट किया है, केवल एक चैप्टर बचा हुआ है दोस्तों क्लास ट्वेल्व का, वो भी अभी भी खत्म हो जाएगा। तो हमारा एनसीईआरटी पॉलिटी की जो किताब है वो कंप्लीटली खत्म हो जाएगा। उसमें इंटरनेशनल रिलेशंस के पर्सपेक्टिव में काफ़ी अच्छे अच्छे पॉइंट्स लिखा हुआ है। उसमें हमने यूएन सिक्योरिटी काउंसिल के रिफॉर्म्स के बारे में भी बात किया था। तो आप Harshit Dwivedi नाम के साथ सर्च कर सकते हो, आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगा, ठीक है। और क्या-क्या बातें डिस्कस हुआ है ओलाफ शोल्ट्स और नरेंद्र मोदी जी के बीच में? एक तो देखिए शोल्ट्स साहब ने डिक्लेयर किया that he would personally make sure the fast completion of negotiation for the European Union India free trade agreement. देखिए इंडिया और यूरोपियन यूनियन के बीच में फ्री ट्रेड एग्रीमेंट साइन होने के लिए नेगोशिएशंस चल रहा है दोस्तों, काफ़ी स्लो प्रोग्रेस है। तो इसका fast completion Olaf Scholz ensure करेंगे करके डिक्लेयर किया है, क्योंकि Germany is a part of European Union. European Union में टोटल कितने कंट्रीज हैं आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए, ठीक है। और ओलाफ शोल्ट्स साहब ने ये माना है कि Covid nineteen pandemic and Ukraine conflict जो है सबसे ज्यादा इंपैक्ट किया है डेवलपिंग कंट्रीज को, ना कि डेवलप्ड कंट्रीज को। ये बात कल जयशंकर साहब ने भी बोला था। उन्होंने ये कहा था ना कि देखिए आजकल जो वेस्टर्न कंट्रीज रो रहा है ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस के बारे में, डिस्ट्रक्शन के बारे में, रशिया यूक्रेन वार की वजह से जो हो रहा है, एक्चुअली देखा जाएगा तो रशिया यूक्रेन क्राइसिस से सबसे ज़्यादा अफेक्टेड कौन है? ग्लोबल साउथ के कंट्रीज है, जो डेवलपिंग कंट्रीज है, अंडर डेवलप्ड कंट्रीज है। क्योंकि रशिया यूक्रेन क्राइसिस की वजह से फूड क्राइसिस हो रहा है, एनर्जी क्राइसिस हो रहा है, फ्यूल क्राइसिस हो रहा है, है कि नहीं? तो ये सब सबसे ज्यादा अफेक्ट किसको कर रहा है? डेवलपिंग कंट्रीज को कर रहा है, डेवलप्ड कंट्रीज को नहीं। तो ये बात ओलाफ शोल्ज़ साहब ने भी, वैसे देखा जाएगा तो जर्मन चांसलर अपने स्टेटमेंट्स के थ्रू इधर उधर इंडिया को पिंच किया है, इंडिया का स्टैंड को लेके। बेसिकली रशिया यूक्रेन वार में इंडिया न्यूट्रल पोजीशन लिया है, वेरास जर्मनी रशिया को कंप्लीटली अपोज किया है, है कि नहीं? और जर्मनी को यह भी पता है कि इंडिया और रशिया के बीच में रिलेशंस काफी अच्छा है, तो भी इसी बात है जर्मनी को यह बात अच्छा नहीं लग रहा होगा। तो थोड़ा बहुत ये देखने को मिला जर्मनी इंडिया को पिंच कर रहा था। वैसे ओपनली क्रिटिसाइज तो नहीं कर सकता क्योंकि जर्मन चांसलर अभी इंडिया में है, इधर इंडिया विजिट करने आया है और इंडिया को क्रिटिसाइज करेंगे ये तो नहीं चलेगा ना। फिर भी थोड़ा बहुत अपना स्टैंड बोला है जो भी है। ऊपर से रिसेंटली जब जी ट्वेंटी फाइनेंस मिनिस्टर्स का मीटिंग हुआ ना बेंगलुरु में, उधर भी यही देखने को मिला था, वेस्टर्न कंट्रीज जो है रशियन ऑफिशियल्स को अटैक कर रहा था, whereas rest of the countries का टेंशन ये था किस तरह फूड क्राइसिस को खत्म किया जाए, एनर्जी क्राइसिस को खत्म किया जाए, फ्यूल क्राइसिस को खत्म किया जाए। पर वेस्टर्न कंट्रीज के लिए यह सब कोई टेंशन नहीं है क्योंकि वो कहां इंपैक्ट हो रहा है रशिया यूक्रेन वार से, इंपैक्ट तो हमारे डेवलपिंग कंट्रीज के ऊपर है ना। तो वेस्टर्न कंट्रीज इस बात पर बिजी थे कि वो रशियन ऑफिशियल्स को अटैक कर रहा था, वेरास बाकी जो कंट्रीज है वो इतना नहीं कर रहा था। उनका बस एजेंडा ये है दोस्तों, कैसे भी करके ये जो ग्लोबल क्राइसिस है ये खत्म करना है। और देखिए जी ट्वेंटी फाइनेंस मिनिस्टर्स का मीटिंग में फ्रेंच फाइनेंस मिनिस्टर ने यह तक कहा था that he was dissatisfied with the Indian attempt to soften some of the language against Russia and replace the term invasion with others like crisis. ये बात मैंने आपको पहले कह दिया कि इंडिया जो है इन्वेशन वाला शब्द यूज नहीं करता है, इंडिया क्राइसिस वाला शब्द यूज करता है और ये वेस्टर्न कंट्रीज को पसंद नहीं आ रहा है। तो फ्रेंच फाइनेंस मिनिस्टर ने ओपनली ये कहा भी कि इंडिया रशिया के अगेंस्ट लैंग्वेज को सॉफ्टन कर रहा है। तो इन सारी बातों के अलावा German chancellor India Germany bilateral relations के बारे में, एग्रीमेंट्स के बारे में, कोऑपरेशन के बारे में भी बात किया है। उन्होंने अनाउंस किया है कि अगला Asia Pacific conference of German industry and business India में होगा और उन्होंने ये भी कहा है ऑलरेडी 1800 जर्मन कंपनीज इंडिया में एक्टिव है और इन जर्मन कंपनीज ने इंडिया में tens of thousands of jobs भी क्रिएट किया है और जर्मनी इंडिया का one of the biggest foreign investors भी है। ठीक है, इसके अलावा इंडिया एंड जर्मनी एक बाईलैटरल एग्रीमेंट साइन किया है on India Germany vision to enhance cooperation in innovation and technology. तो basically science and technology field में इंडिया एंड जर्मनी के बीच में कोऑपरेशन होगा। इंडिया की तरफ से department of science and technology and Germany की तरफ से Fraunhofer institute for solar energy systems ने एक एग्रीमेंट साइन किया है for cooperation in green hydrogen and clean energy technologies. क्या होता है ग्रीन हाइड्रोजन? देखिए, हाइड्रोजन को एज ए फ्यूल हम यूज कर सकते हैं, अभी भी हो रहा है, फ्यूचर में इसे वाइड स्केल में यूज किया जा सकता है। हाइड्रोजन फ्यूल यूज करने से कार्बन एमिशंस नहीं होगा।
अब हाइड्रोजन को अगर प्रोड्यूस करना है तो अलग-अलग तरीके हैं। अगर आप इलेक्ट्रोलिसिस से बेसिकली पानी को स्प्लिट करके हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन क्रिएट करेंगे या फिर प्रोड्यूस करेंगे, उसे आप ग्रीन हाइड्रोजन बोलेंगे, क्योंकि इलेक्ट्रोलिसिस से भी कोई कार्बन एमिशंस नहीं होता है, है कि नहीं। पर देखिए हाइड्रोजन को और भी अलग-अलग तरीके से आप प्रोड्यूस कर सकते हैं, जैसे कि फोसिल फ्यूल से भी आप हाइड्रोजन को प्रोड्यूस कर सकते हो। जब फोसिल फ्यूल का एक्सट्रैक्शन होता है तो ऐसे बाय प्रोडक्ट हाइड्रोजन आप कलेक्ट कर सकते हो, उसे ग्रे हाइड्रोजन बोलते हैं। इस तरह प्रोडक्शन के हिसाब से हाइड्रोजन को अलग-अलग कलर कोडिंग दिया हुआ है दोस्तों, ठीक है। तो ग्रीन हाइड्रोजन अगर प्रोड्यूस करेंगे ये सबसे अच्छा होगा। तो ग्रीन हाइड्रोजन फील्ड में, क्लीन एनर्जी टेक्नोलॉजीज में भी इंडिया और जर्मनी कोऑपरेट करेंगे, ठीक है। अगला, strawberry farming making waves in tribal heartland of Odisha, GS paper 2 and 3, tribal issues and farming menus आपको काम आएगा। ये आर्टिकल बेसिकली आज का द हिंदू न्यूज़पेपर का प्रीमियम आर्टिकल है। इस आर्टिकल में स्ट्रॉबेरी फार्मिंग के बारे में बात हो रही है दोस्तों, और ये स्ट्रॉबेरी फार्मिंग कौन कर रहा है? ओडिशा का one of the particularly vulnerable tribal group PVTG. PVTG मतलब क्या होता है दोस्तों? पहले इन्हें प्रिमिटिव ट्राइबल ग्रुप्स कहते थे, आजकल पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप कहते हैं। देखिए आपको पता है दोस्तों, ट्राइबल पॉपुलेशन काफी बैकवर्ड है, वो काफी primitive ways of life follow करते हैं, है कि नहीं। इन ट्राइबल ग्रुप्स में कुछ ग्रुप्स ऐसा है जो एकदम प्रिमिटिव है, उनका ओवरऑल डेवलपमेंट बहुत जरूरी है। तो उनके ऊपर फोकस करने के लिए गवर्नमेंट ने क्या किया, पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप करके एक अलग कैटेगरी बनाया। ये एक्चुअली ट्राइबल्स हैं, ट्राइबल्स में सबसे बैकवर्ड जो है, ठीक है। इंडिया में टोटल 75 पीवीटीजी से, ठीक है, और सबसे ज्यादा पीवीटीजीज आपको देखने को मिलेगा ओडिशा स्टेट में, ठीक है। और इंडिया में पंजाब एंड हरियाणा में शायद पीवीटीजीज नहीं है, एक बार कंफर्म कीजिएगा, ठीक है। तो ये कहां पे है दोस्तों, बेसिकली जो स्ट्रॉबेरी फार्मिंग है कहां पे हो रहा है? ओडिशा छत्तीसगढ़ बॉर्डर में सुनाबेड़ा प्लेटू है, 3000 फीट अबव सी लेवल है ये प्लेटू। ये प्लेटू से अगर आप 30 किलोमीटर चले जाओगे आप पहुंच जाएंगे नो नुआपादा डिस्ट्रिक्ट ऑफ ओडिशा। अब मेरा प्रोनाउंसिएशन गलत हो सकता है, सॉरी फॉर that, अगर कोई ओडिशा नेटिव सुन रहा है तो माफ कीजिएगा, ठीक है। नुआपादा डिस्ट्रिक्ट ऑफ ओडिशा में पहुंच जाएंगे, उधर से भी आपको तब आप पहुंच जाओगे स्ट्रॉबेरी फार्मिंग एरियाज। और ये स्ट्रॉबेरी फार्मिंग कर रहा है चुकतिया भुंजिया करके एक पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप, ठीक है। काफी अच्छा कल्टीवेशन है दोस्तों, इनका काफी प्रॉफिट भी हो रहा है। तो बेसिकली इस पर्टिकुलर न्यूज में से आपको कुछ जगहों का नाम, कुछ ट्राइब्स का नाम, ये सब नोट करना है। सबसे पहले नोट कीजिएगा Chuktia Bhunjia particularly vulnerable tribal group के बारे में, ठीक है। और इसके आसपास में एक सुनाबेड़ा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, तो ये भी आपसे पूछ सकता है, है कि नहीं। सुनाबेड़ा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ पे लोकेटेड है, क्योंकि रिसेंटली न्यूज में आया है।
तो ये स्ट्रॉबेरी फार्मिंग के लिए ओडिशा का एडमिनिस्ट्रेशन जो है काफी मदद किया है इन ट्राइब्स का। बेसिकली इन्हें रिक्विजिट ट्रेनिंग प्रोवाइड किया था Nuapada district administration and the Chuktia Bhunjia development agency, जो 1994-1995 में एस्टैब्लिश किया था by the state government of. तो विंटर सीजन में सुनाबेड़ा का मैक्सिमम डे टाइम टेम्परेचर रहता है 25 डिग्री सेल्सियस एंड नाइट में 10 डिग्री सेल्सियस तक पहुंच जाता है। ये जो 10 से लेके 25 डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर है ना, ये स्ट्रॉबेरी कल्टीवेशन के लिए एकदम परफेक्ट है दोस्तों। इसलिए इधर स्ट्रॉबेरी का प्रोडक्शन भी अच्छा होता है, जिस वजह से ट्राइबल कम्युनिटीज को अच्छा इनकम मिल। और ये जो एरिया है ना Sunabeda, it is claimed by both the Odisha and Andhra Pradesh governments, has seen a huge inflow of government funds over the last 4 years. देखिए, करीब एक दो महीने पहले एक एडिटोरियल आर्टिकल आया था ओडिशा आंध्र प्रदेश बॉर्डर में कुछ एरिया से, जहाँ पे लोगों के पास दो आधार कार्ड है, दो इलेक्टोरल आईडी कार्ड है, क्योंकि ओडिशा गवर्नमेंट और आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट जो है क्लेम करता है उस एरि-, उन एरियाज को, तो उधर के लोगों को ओडिशा की तरफ से भी आइडेंटिटी कार्ड्स वगैरह मिल जाता है, इधर से भी। And same goes with funds also. अब इधर का डेवलपमेंट के लिए Odisha government and Andhra Pradesh government की तरफ से काफी गवर्नमेंट फंड्स भी पहुंच रहा है दोस्तों, ठीक है। अगला है Ayodhya mosque and unfinished tale. क्या बताया जा रहा है, देखिए 2019 में constitution bench of the supreme court Ayodhya में टेम्पल कंस्ट्रक्ट करने के लिए परमिशन दिया था, जहां पे सिक्सटीन्थ सेंचुरी बाबरी मस्जिद खड़ी थी एक टाइम पर, उसे गिराया गया था। ये कहानी आपको मालूम है दोस्तों। तो उस ऑर्डर में सुप्रीम कोर्ट ने गवर्नमेंट को बोला था कि आपको 5 एकड़ का prominent and suitable land allot करना है सुन्नी सेंट्रल वक्फ बोर्ड को मॉस्क कंस्ट्रक्ट करने के लिए। बेसिकली एक बैलेंस्ड ऑर्डर था सुप्रीम कोर्ट की तरफ से। एक बोला गया कि उस एरिया में टेम्पल बनेगा, दूसरा ये बोला गया आपको 5 एकड़ लैंड जो है अलॉट करना है सुन्नी सेंट्रल वक्फ बोर्ड को, वो उधर मॉस्क कंस्ट्रक्ट करेंगे। अब आपको मालूम है दोस्तों अयोध्या में राम टेम्पल का कंस्ट्रक्शन रैपिड पेस में चल रहा है। At the same time Sunni central Waqf board को जो लैंड दिया गया मॉस्क कंस्ट्रक्ट करने के लिए, उधर कुछ भी नहीं हुआ है दोस्तों। वैसे फरवरी 2020 को Uttar Pradesh state government Sunni central Waqf board को लैंड अलॉट किया था। कहां पे? धन्नीपुर में। धन्नीपुर बेसिकली टेम्पल साइट से 25 किलोमीटर दूर है। इसके बाद वक्फ बोर्ड ने एक कमिटी कॉन्स्टिट्यूट किया called the Indo Islamic cultural foundation, पर अभी तक उन्होंने मॉस्क का कंस्ट्रक्शन शुरू नहीं किया है। वैसे मॉस्क का नाम भी दिया है दोस्तों मस्जिद ई अयोध्या। अगला है are neutrinos their own antiparticles, GS paper 3 science and technology से रिलेटेड न्यूज है दोस्तों। देखिए इसमें न्यूट्रिनोस के बारे में बात हो रही है दोस्तों। देखा जाएगा तो काफी सालों से न्यूट्रिनोस के बारे में स्टडी करने के लिए काफी सारे साइंटिस्ट रिसर्च कर रहा है।
तो अभी तक न्यूट्रिनोस का एग्जैक्ट मास क्या है ये आइडेंटिफाई नहीं कर पाया है। वैसे न्यूट्रिनोस क्या होता है दोस्तों? They are one of the most abundant particles in the cosmos. हमारे यूनिवर्स में द मोस्ट अबंडेंट पार्टिकल भी बोल सकते हैं न्यूट्रिनोस जो है, हर जगह ये प्रेजेंट है दोस्तों। इसलिए यूनिवर्स का स्ट्रक्चर में न्यूट्रिनोस का एक इंपॉर्टेंट रोल है। इस आर्टिकल में क्या बताया जा रहा है, हर एक एलिमेंट्री पार्टिकल का एक एंटी पार्टिकल होता है। बेसिकली अगर एक पॉजिटिव है तो नेगेटिव है, अगर ये दोनों मीट करेंगे एक दूसरे को डिस्ट्रॉय करेंगे, है कि नहीं? तो न्यूट्रिनो का एंटी पार्टिकल कौन सा है इस बारे में भी स्टडी हो रहा है, ठीक है। सो फॉर एग्जाम्पल इलेक्ट्रॉन का एंटी पार्टिकल है पॉजिट्रॉन, इलेक्ट्रॉन नेगेटिवली चार्ज्ड है, पॉजिट्रॉन पॉजिटिवली चार्ज्ड है। अब इन दोनों को आप डिस्टिंग्विश कर सकते हैं क्योंकि दोनों ऑपोजिटली चार्ज्ड है। बट न्यूट्रिनोस का जो एंटी न्यूट्रिनोस है ना, उसे आप इजीली डिफरेंशिएट नहीं कर पाओगे क्योंकि it is not electrically charge. तो काफी सालों से रिसर्च वगैरह चल रहा है न्यूट्रिनोस के बारे में स्टडी करने के लिए, क्योंकि न्यूट्रिनोस के बारे में अगर आपको डिटेल्स मिल जाएगा ना तो यूनिवर्स का जो स्ट्रक्चर है उसके बारे में आपको आइडिया मिल जाएगा। पर अभी तक एक न्यूट्रिनो का एग्जैक्ट मास क्या है ये भी आइडेंटिफाई नहीं हो पाया है। पर देखिए रिसेंटली कामलैंड करके एक टीम ने एक रिसर्च कंडक्ट कराया। उन्होंने जेनॉन 136 करके एक रेडियो एक्टिव एलिमेंट का डीके चेक किया। एक्चुअली ये जो जेनॉन 136 है इसके अंदर न्यूट्रिनो पार्टिकल्स नहीं है, तो इसका डीके जो हो रहा है, देखिए रेडियो एक्टिव जो एलिमेंट है उसका डीके होता है, ये बात आपको पता है दोस्तों। तो उसका डीके का जो टाइमिंग वगैरह चेक किया और ये जो जेनॉन 136 है जो एक रेडियो एक्टिव एलिमेंट है उसका न्यूट्रिनोलेस डबल बीटा डीके होता है once every 230 million billion billion years, और हमारा यूनिवर्स जो है वो 13.8 बिलियन ईयर्स ओल्ड है। तो इन दोनों के बीच में कंपैरिजन किया है दोस्तों, और साइंटिस्ट ने बेसिकली एक न्यूट्रिनो पार्टिकल का मास को इधर पता किया है। It is a mass of 36 to 156 mega electron volt and it is at least 5000 times lighter than an electron. Electron से कम से कम 5000 गुना लाइटर है ये जो न्यूट्रिनो मास है दोस्तों, 36 से लेके 156 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट तक। आप कंफ्यूज हो गया होगा, मुझे मालूम है, इनफैक्ट मैं खुद कंफ्यूज हूँ, क्योंकि देखिए ये सारे जो टॉपिक्स होता है ना ये पार्टिकल फिजिक्स से रिलेटेड होता है या फिर क्वांटम फिजिक्स से रिलेटेड होता है, तो समझने के लिए हमें इन डेप्थ नॉलेज की ज़रूरत है। तो मेरे हिसाब से एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव में इस पर्टिकुलर आर्टिकल में से आपको दो तीन पॉइंट्स ध्यान रखना है दोस्तों। एक तो न्यूट्रिनोस क्या होता है ये आपको पता चल गया कि न्यूट्रिनोस का एंटी न्यूट्रिनोस है, ठीक है, and, uh, an effective neutrino mass of 36 to 156 mega electron volt के बारे में पता कीजिएगा। It is 5000 times lighter than an electron है, ये सम-, समझ लीजिएगा। फिर जेनॉन 136 के बारे में मैंने आपको बताया, जेनॉन 136 एक रेडियो एक्टिव एलिमेंट है, ठीक है। अगला है studies in mice reveal neural mechanism of fear conditioning, GS paper 3 science and tech. देखिए इस आर्टिकल में भी एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव में ज़्यादा कोई इंपॉर्टेंट नहीं है, फिर भी कुछ टर्म्स के बारे में आपको पता चल जाएगा। Recently scientist brain imaging studies conduct किया है माइस में, उनका न्यूरोनल एक्टिविटीज मेजर करने के लिए। बेसिकली ब्रेन में जो न्यूरोनल एक्टिविटीज वगैरह होता है वो मेजर करने के लिए। कब ये मेजर किया? जब उनको ऑब्जर्वेशनल फियर होता है। ऑब्जर्वेशनल फियर मतलब क्या होता है दोस्तों? मतलब किसी चीज को देखने के बाद जब आपको डर लगता है ना, उसे आप ऑब्जर्वेशनल फियर बोल सकते हैं। जैसे कि आपके साथ आपका एक दोस्त को जेल में बंद किया हुआ है, ठीक है, अब आपके साथ क्या होगा आप दोनों को मालूम नहीं। थोड़ी देर बाद एक पुलिस वाला आया, आपका दोस्त को बुरी तरह पीटा। अब आपके मन में डर बैठ जाएगा, अगला मेरे को ये मारने वाला है। मतलब किसी चीज को ऑब्जर्व करके आपके दिमाग में जब डर लगता है ना, उसे आप ऑब्जर्वेशनल फियर बोल सकते हैं। तो इस पर्टिकुलर आर्टिकल में बोला है दोस्तों, हमारा ब्रेन में दो एरियाज है जहां पे न्यूरोनल एक्टिविटीज ज्यादा होता है जब हमें ऑब्जर्वेशनल फियर होता है। One is anterior cingulate cortex which is ACC and basolateral amygdala, ठीक है। तो ये दो एरियाज के बारे में इधर बताया हुआ है। तो साइंटिस्ट ने दो माइस को ऑब्जर्व किया, एक माइस को शॉक लगाया, तब दूसरा जो माइस है वो डर गया। फिर जो माइस डर गया उनका ब्रेन में न्यूरोनल एक्टिविटीज को इन्होंने मेजर किया और ये एसीसी और बीएलए के बीच में जो कनेक्शन है उसके बीच में क्या एक्टिविटीज हो रहा है वो सब इन्होंने मेजर किया है। इसके बारे में एक आर्टिकल है दोस्तों, बस आप ये anterior cingulate cortex and basolateral amygdala के बारे में समझ लीजिएगा। तो दोस्तों दैट्स इट. आई होप आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। लेक्चर की पीडीएफ एज यूजुअल आपको टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइडेड है। Thank you for watching, bye bye, have a nice day.